सब को नमस्कार देड़ महीने तक लॉकडाउन के बाद आज से केंद्र सरकार ने देश के अलग-अलग हिस्सों में कुछ-कुछ छूट दी है पूरे देश को रेड जोन, ग्रीन जोन और औरेंज जोन में बांटा गया है ग्रीन जोन में काफी रियायते हैं, औरेंज जोन में थोड़ी कम हैं और रेड जोन में काफी कम रियायते दी गई हैं। तर नहीं जा सकती। तो उनकी गाइड लाइन्स के हिसाब से जो जो केंदर सरकार ने अलाओ किया। हमने आज से दिल्ली में वो सारी गतिविधियां अलाओ की हैं। कुछ किसम के दुकाने खुल सकती हैं, stand-alone shops, markets allowed नहीं है, malls allowed नहीं है, market complex allowed नहीं है। इंडस्ट्रिल एरिया कुछ खुल सकते हैं, कुछ तरह के दुकाने, residential एरिया में कुछ दुकाने खुल सकती हैं। उसी तरह से self-employed लोग जो हैं, technicians हैं, आया हैं, इस किसम के लोग जो हैं, जो self-employed electrician है, plumber हैं, वो लोग काम कर सकते हैं। इस तरह की कुछ ही रियायते हैं, जो मैंने कल आपको detail में बताई थी, जो खुल सकती हैं। अब हमें धीरे-धीरे किस तरह से कोरोना को हराना हैं, कोरोना को केवल सरकार नहीं हरा सकती, जब तक लोगों का साथ नहीं मिलेगा। और दिल्ली के लोगों ने आज तक बहुत बड़े-बड़े काम करके दिखाए हैं। सबसे बड़ा काम तो पुछले 5 साल में दिल्ली के लोगों ने करके दिखाया था, जब डेंगो को हराया था। 2015 में डेंगो के 16,000 केस हुए थे, 60 से ज़्यादा लोगों की मौत हुए थी, और पिछले साल आप लोगों ने 10 हफ़ते, 10 बजे, 10 मिनिट प्रोग्राम किया था और डेंगो को हराया था। पिछले साल 1500 केस हुए थे और एक भी मौत ने हुए थी दिल्ली के अंदर, गजब का काम करके दिखाया था आपने, अब हमें करोना को हराना है, जिन्दगी बर तो लोगडाउन में नहीं जीना न, ऐसे लोगडाउन कब तक चलेगा, करोना को हराएंगे, तब ही तो लोग अक्टिविटीज शुरूर की जाएगी, तो अगर दिल्ली के लोग डेंगु को हरा सकते हैं, पूरी दुनिया डेंगु के सामने जुक गई थी, आप लोगों ने हराया था, तो अब अपने को, कोरोना को भी हराना है, और मिलके हरा सकते हैं, बस तीन चीज़ों का ख्याल हर हालत में मास्क पहन के रखना है, जब भी आप घर से बाहर निकलते हैं, मास्क पहन के जाओ, घर के बाहर जाओ, मास्क जरूर पहने, यह सबसे बड़ी प्रोटिक्षन है, कसम खालों की मास्क पहने बिन आप घर से बाहर ने निकलोगे दूसरी चीज सोशल डिस्टेंसिंग आपको दूसरे लोगों से कम से कम दो गज तीन गज की दूरी बना के रखनी है किसी भी हालत में लोगों के करीब नहीं जाना सोशल डिस्टेंसिंग पूरी दुनिया में देखने को मिल रहा है कि जहां जहां लोगों ने इनका ख्याल रखा वहां पे लोग बच गए और तीसरी चीज अपने हाथ हाथ धोने हैं, सैनिटाइज करने हैं हर आदे-आदे घंटे में हाथ धोलो साबून से हाथ दोलो, सैनिटाइज कर लो सैनिटाइजर से हाथ साफ कर लो ये तीन चीजों का ख्याल रखना है अगर इन तीन चीजों का हम ख्याल रखते हैं तो आप लोग करोना से बच जाओगे आपको करोना होगा की नहीं होगा ये 90% आपके उपर निर्भर करता है अगर आप इन तीन चीजों का ख्याल रखेंगे तो करोना आपको नहीं होगा और हम दिल्ली के लोग मिलके करोना को हरा सकते हैं मुझे अपने दिल्ली के लोगों पर भरोसा है कल केंदर सरकार की गाइडलेंस के हिसाब से हमने भी छूट दी जो जो केंदर सरकार ने का भी ये कर सकते हो ये कर सकते हो ये कर सकते हो तो इसके हिसाब से हमने दी आज मुझे थोड़ा सा दुख हुआ कुछ दुकानों के सामने मैंने देखा कि इतनी भीड़ लग गई लोग सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं कर रहे थे कुछ दुकानों के सामने अपनी लोग बहुत अच्छे हैं दिली के लोग बहुत अच्छे हैं लेकिन कुछ जगहों पे लोगों ने social distancing नहीं माने, भगदड मच गई, इसे किसका नुकसान हो रहा है, आपका ही नुकसान हो रहा है, आप ही बिमार पड़ोगे, आप सोच के देखो कि अगर आप उस भगदड में थे और उसमें 2-4 लोगों को मानलो करोना था, आपको भी हो क्यों इस तरह की गतिविदी करते हो, जहां जहां आज लोगों ने इस तरह की हरकत की सही नहीं किया, कसम खालो कि कल से हम इस तरह की हरकत नहीं करेंगे, कल से हम इस तरह की भगदड नहीं करेंगे, कल से हम social distancing पूरी follow, कल से क्यों, अभी से, अभी से हम social distancing पूरी follow करेंगे, तहीं भगदर नहीं करेंगे ये कोई मैं अपने लिए तो थोड़ी कह रहा हूँ मैं अपने आपके लिए कह रहा हूँ आपकी सेहत के लिए कह रहा हूँ आपकी जिंदगी के लिए कह रहा हूँ आपके परिवार की खुशी के लिए कह रहा हूँ अपने दिल्ली के लोगों के सेहत के लिए कह रहा हूँ और यह कोई बहुत बड़ी बात थोड़ी है और कोई दुकान बंद नहीं हो रही कोई ऐसा थोड़ी है कि बस एक घंडे के अंदर कोई दुकान खुल रही है दुकाने तो खुली हुई है कल भी खुलेगी परसों भी खुलेगी तो इस तरह से भगदड़ करने की क्या जुरूरत है लेकिन अगर कहीं पे अब हमें पता चला कि सोशल डिस्टेंसिंग फॉलो नहीं हो रही कहीं पे ठीक चीजें नहीं चल रही तो फिर हमें उस हेरिया को लोगों की आपकी सेहत के लिए दिल्ली के लोगों के सेहत के लिए कड़े कदम उठाने पड़े हम कड़े कदम उठाएंगे इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि जो ये रियायते दी गई है इन रियायतों के ये रियायतें इसलिए दी गई है ताकि अब धीरे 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 हम अपनी दिल्ली को खोलते जाएं अब गतिविदिया शुरू करते जाएं अर्थवेवस्था शुरू होती जाएं अगर हम जिम्मेदार नागरी के बन के काम नहीं करेंगे तो फिर से और कड़ाई करनी पड़ेगी औ हमारा परिवार से रखशित रहे हैं तो मेरी आप से हाथ जोड़ के बिंती है हम नहीं चाहते कि और कड़े कड़े कदम उठाए जाएं लेकिन अगर किसी क्षे एरिया के अंदर किसी दुकान पे अगर होता है और दूसरी चीश दुकान वालों को जिम्मेदारी लिने पड अगर आपकी दुकान है और आपकी दुकान के सामने यह नहीं हो रहा है आपकी दुकान बंद कर देंगे आपकी दुकान सील कर देंगे और अगर किसी क्षेतर के अंदर कोई फॉलो नहीं हो रहा तो सेरिया को सील कर देंगे हमें करना पड़ेगा आपके लिए करना पड़ मुझे अपने दिल्ली के लोगों पर भरोसा है विश्वास है कि हम बड़े-बड़े काम करके दिखा सकते हैं हमने बड़े-बड़े काम करके दिखाए है जब पूरी दुनिया डेंगू से जूज रही थी हमने डेंगू को हरा के दिखाए था अब हम करोना को भी हरा के दिख